सो दोस्तों, जैसे कि आप सभी ने वीडियो के थंबनेल एंड दोस्तों टाइटल में भी आप लोगों ने देख लिया होगा, आज के इस वीडियो में आज हम बात करने वाले हैं दोस्तों कि Aadhaar Card से हम UPI Pin कैसे सेट कर सकते हैं, कैसे बना सकते हैं। जैसे कि दोस्तों हो सकता है आप अभी जो है फोन पे बनाना चाह रहे हैं लेकिन आपका दोस्तों फोन पे नहीं बन रहा है, या दोस्तों आप गूगल पे बनाना चाह रहे हैं लेकिन आपका गूगल पे नहीं बन रहा है। हो सकता है दोस्तों आप जो है डायरेक्ट दोस्तों यहाँ पर गूगल पे के अलावा दोस्तों आप पेटीएम बना रहे हैं और आपका दोस्तों पेटीएम नहीं बन रहा है एंड आपको दोस्तों आपके पास एटीएम कार्ड नहीं है एंड दोस्तों एटीएम कार्ड की वजह से दोस्तों आपको ये प्रॉब्लम हो रहा है। काफी लोगों को दोस्तों यहाँ पर जो है डेबिट कार्ड की वजह से दोस्तों यहाँ पर प्रॉब्लम होता है, काफी लोगों को जो है डेबिट कार्ड होता ही नहीं है। तो आज का जो वीडियो है दोस्तों आप सभी के लिए काफी हेल्पफुल होने वाला है, क्योंकि दोस्तों अगर आपके पास एटीएम कार्ड नहीं है तो दोस्तों आप फोन पे, गूगल पे एंड दोस्तों पेटीएम किसी भी चीज में दोस्तों आप जो है UPI Pin को दोस्तों Aadhaar Card से बना सकते हैं और बनाने के बाद दोस्तों आप उसको चला भी सकते हैं। काफी लोगों के मन में ये सवाल आ रहा है कि सर हमें Aadhar Card के अंदर जो है यानी कि Aadhar Card से UPI Pin सेट करने का जो ऑप्शन है वो नहीं आ रहा है, फोन पे में भी नहीं आ रहा है, गूगल पे में भी नहीं आ रहा है, पेटीएम में भी नहीं आ रहा है। काफी लोगों के मन में ये सवाल आ रहा है। तो दोस्तों अगर आपको ऑप्शन नहीं आ रहा है तो भी आपका जो है Aadhar Card से दोस्तों UPI Pin बन जाएगा। किस तरीके से Aadhar Card Se UPI Pin बनाना है पूरा प्रोसेस इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं दोस्तों और आपको पूरा प्रोसेस बताते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों हम UPI Pin बनाने के लिए दोस्तों हम सबसे पहले फोन पे में अभी जा रहे हैं। तो फोन पे के अंदर दोस्तों ऑप्शन जो है गायब हो चुका है, ठीक है। तो हम यहाँ पर दोस्तों क्या करेंगे, पेटीएम एप्लीकेशन का यूज करेंगे। Aadhaar Card से दोस्तों UPI Pin बनाने के लिए हम यहाँ पर दोस्तों पेटीएम का यूज करने वाले हैं। आपको भी दोस्तों आप चाहो तो आप पेटीएम का यूज कर सकते हैं। एंड दोस्तों आपका जो अगर अभी आपको फोन पे के अंदर दोस्तों आधार कार्ड वाला ऑप्शन नहीं मिल रहा है तो दोस्तों आप पेटीएम का इस्तेमाल कर सकते हैं। एंड यहाँ पर मैं दोस्तों पेटीएम का इस्तेमाल कर रहा हूँ एंड मुझे दोस्तों यहाँ पर देखते हैं कि मुझे पेटीएम पर जो है आधार कार्ड वाला ऑप्शन हमें मिलता है या नहीं मिलता है। उसके बाद मैं आगे का प्रोसेस आपको दिखाऊंगा एंड पूरा चीज हम बात करेंगे इस वीडियो में ए टू जेड जानकारी। तो आपको जो है एंड तक देखना है दोस्तों और वीडियो को लाइक कर देना है। अगर आप लोगों ने लाइक नहीं किया दोस्तों तो लाइक कर देना है, चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना है, क्योंकि दोस्तों आप लोग सब्सक्राइब करना भूल जाते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर हम क्या करेंगे, सिंपल से यहाँ पर जो है पेटीएम एप्लीकेशन के आ, आ, अंदर आने के बाद यहाँ पर दोस्तों हमें जो एक लोगो मिल रहा है देखने को, थोड़ा सा मैं ब्राइटनेस को यहाँ पर बढ़ा लेता हूँ, ठीक है। यहाँ पर थोड़ा सा ब्राइटनेस को चलिए मैं फुल कर लिया हूँ। अब यहाँ पर दोस्तों बढ़ाने के बाद देख सकते हैं यहाँ पर मैं इसका भी लाइट बढ़ा देता हूँ, शायद आपको आप लोग को थोड़ा सा प्रॉब्लम हो रहा होगा। अब यहाँ पर दोस्तों देखिए तो अभी हमारे यहाँ पर जो है लाइट भी हम लोगों ने यहाँ पर जो है इंक्रीज कर लिया है। अब यहाँ पर हमें UPI Pin बनाने के लिए आपको दोस्तों पेटीएम एप्लीकेशन को डाउनलोड करना होगा। इसका लिंक आपको मिल जाएगा हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एंड कमेंट सेक्शन में मैंने पिन कर दिया, दोनों जगह पे मिल जाएगा। उसके बाद आपको अपना मोबाइल नंबर डालकर रजिस्टर करना है। रजिस्टर करने के बाद आपके सामने इस तरीके का इंटरफेस आएगा और जो यहाँ पर लिख करके आया दोस्तों पेटीएम यूपीआई एंड इसके बगल में दोस्तों आपको गोला गोला जो प्रोफाइल का ऑप्शन मिल रहा है इसके ऊपर में आपको इस प्रोफाइल के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा। आपको यहाँ पर एक ऑप्शंस को ढूंढना है दोस्तों, एक ऑप्शंस को आपको यहाँ पर खोजना है। क्या ऑप्शन खोजना है दोस्तों, आपको यहाँ पर जो है एक ऑप्शंस मिलेगा दोस्तों, देख सकते हैं आपको यहाँ पर जो है यूपीआई पेमेंट सेटिंग्स। जैसे कि दोस्तों देखे तो यहाँ पर मुझे ऑप्शन मिल रहा है यूपीआई पेमेंट सेटिंग, इस पे क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों हम यहाँ पर जैसे क्लिक करते हैं यूपीआई पेमेंट सेटिंग्स के ऑप्शंस पे, उसके बाद दोस्तों हमें नेक्स्ट पेज निकल के आएगा। तो ध्यान से दोस्तों देखना, पूरा प्रोसेस को समझना, मैं सारा चीज़ आपको कवर करने की कोशिश कर रहा हूँ, तो आपको बस ध्यान से देखना है। तो यहाँ पर मैं दोस्तों यूपीआई पेमेंट सेटिंग्स को ऑप्शंस पे क्लिक करता हूँ। यहाँ पर दोस्तों क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शंस मिलेगा न्यू बैंक अकाउंट ऐड। अब दोस्तों आपके पास इस पेज पे आ जाना है। अब जिसका भी दोस्तों Aadhaar Card Se UPI pin बनाना है वो बैंक अकाउंट को आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा। हो सकता है दोस्तों आपके पास एस बी आई का अकाउंट हो, हो सकता है पी एन बी का हो, या बैंक ऑफ बड़ौदा हो, यूनियन बैंक हो, पेटीएम पेमेंट बैंक हो, या तो दोस्तों H D F C bank हो, या आई सी आई बैंक हो, एक्सिस बैंक हो, कोई भी बैंक अकाउंट है जिसका दोस्तों आप बनाना चाहते हैं, Aadhaar Card Se UPI बनाना चाहते हैं, उस बैंक अकाउंट को यहाँ पर आप सेलेक्ट करेंगे। जैसे कि दोस्तों हमारे पास बैंक अकाउंट जो है दोस्तों हमारे पास एच डी एफ सी का अकाउंट है और मैं उसका उसका एटीएम कार्ड हमारे पास नहीं है दोस्तों, और Aadhaar Card से हम उसका यूपीआई पिन बनाना चाहते हैं। तो उसके लिए हम यहाँ पर क्या करेंगे दोस्तों, सिंपल सा हमें कौन सा प्रोसेस को कंप्लीट करना होगा, तो उसके लिए दोस्तों हमें यहाँ पर जो है सबसे पहले बैंक अकाउंट को लिंक करना होगा। तो बैंक अकाउंट को दोस्तों लिंक करने के लिए आपको सिंपल से इसी के ऊपर में क्लिक करना है। अगर आपका बैंक यहाँ पर दोस्तों लिस्ट में नहीं आता है तो आप यहाँ पर सर्च करेंगे और सर्च करने के बाद दोस्तों जो भी आपका बैंक अकाउंट होगा वो आप यहाँ पर सर्च करेंगे। जैसे दोस्तों अभी हमारा बैंक है H D F C and यहाँ पर दोस्तों जैसे मैं सर्च करता हूँ तो हमारा बैंक आ चुका है। इसके ऊपर मैं क्लिक करके इसको इस तरीके से लिंक करेंगे। आपका दोस्तों बैंक अकाउंट लिंक हो जाएगा। लिंक होने के बाद आगे का प्रोसेस मैं आपको दिखाता हूं क्या करना है। अब लिंक होने के बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस मिलेगा। मुझे दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं चेंज का ऑप्शन मिल रहा है एंड यहाँ पर दोस्तों डायरेक्ट मुझे चेक बैंक बैलेंस का ऑप्शन मिल रहा है, क्योंकि दोस्तों ये इसके ऊपर मैंने एक्सपेरिमेंट किया था, Aadhar Card से मैंने यूपीआई पिन बनाया था तो मेरा बन गया था दोस्तों, तब जाकर के मैं वीडियोज बना रहा हूँ। तो यहाँ पर दोस्तों आपको क्या करना है, नॉर्मल सा आपको यहाँ पर सेट ऑप्शन के सेट के ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पर दोस्तों क्लिक करने के बाद अब आपको दो ऑप्शन देखने को मिलेगा। जैसे कि दोस्तों देख सकते हैं use the Aadhaar card and दोस्तों यूज द डेबिट कार्ड. अब दोस्तों यहाँ पर जो है हम लोग को आधार कार्ड का ऑप्शन इनेबल हो चुका है एंड यहाँ पर हमें मिल चुका है। तो Aadhaar Card से दोस्तों यूपीआई पिन बनाने के लिए हम यहाँ पर प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और जैसे दोस्तों हम यहाँ पर प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं, अब यहाँ पर दोस्तों लिख करके आ रहा है please enter first six digit for Aadhaar linked your, यानी कि दोस्तों यहाँ पर जो है जो भी बैंक अकाउंट यानी कि आपका आधार कार्ड का नंबर है वो दोस्तों सिक्स डिजिट यहाँ पर डालेंगे और प्रोसीड करेंगे। तो चलिए मैं डाल के प्रोसीड करता हूँ। अगर दोस्तों आपको आधार कार्ड का ऑप्शन नहीं मिलता है तो इसका मतलब ये है दोस्तों कि अभी तक आपके बैंक के अंदर यानी कि दोस्तों जो भी आपका बैंक अकाउंट है उसके अंदर अभी आधार कार्ड वाला फीचर जो है ऑप्शन अभी इनेबल नहीं हुआ है। तो आपको थोड़ा सा दोस्तों वेट करने की जरूरत है, क्योंकि दोस्तों धीरे धीरे सभी बैंक में ये ऑप्शन आ रहा है और आपको भी दोस्तों ये ऑप्शन आ जाएगा। तो यहाँ पर दोस्तों मैं डाल के प्रोसीड करता हूँ। उसके बाद दोस्तों आपके आधार कार्ड के साथ जो मोबाइल नंबर लिंक है उस पर एक ओटीपी भेजा जाएगा। ओटीपी डालेंगे दोस्तों, उसके बाद आपके बैंक की तरफ से एक ओटीपी आएगा, वो ओटीपी डालेंगे और डालने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर जो है अपना यूपीआई पिन को सेट करना होगा और इस तरीके से दोस्तों आपका यूपीआई पिन आधार कार्ड से सेट हो जाएगा। तो जो प्रोसेस था दोस्तों मैंने आपको लाइव करके दिखाया, इसी प्रोसेस से दोस्तों आपका Aadhar Card Se UPI pin बन सकता है और बाकी दोस्तों कोई दूसरा तरीका नहीं है। जो जो प्रोसेस था दोस्तों मैंने आपको बता दिया है। और फोन पे के अंदर दोस्तों अभी ऑप्शन जो है आधार कार्ड वाला फीचर नहीं काम कर रहा है, तो आप पेटीएम के अंदर चेक करना, आपको हंड्रेड परसेंट आपका आधार कार्ड से बन जाएगा। वीडियो अच्छा लगा दोस्तों तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। साथियों मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो दोस्तों, तब ले जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम।